Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. So guys, हमारी जो नेक्स्ट यूनिट है वो है मंच प्रबंधन सेट, रंग सामग्री, प्रचार प्रसार, ब्रोरिश, ब्रोशर निर्माण। ठीक है, तो ये बहुत छोटी सी यूनिट है, बहुत सिंपल सी यूनिट है। इस यूनिट को हम खत्म करके अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज देखेंगे। ठीक है, उसके बाद आपका ये पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। सो हम स्टार्ट करते हैं। So let's start. रंगमंच सामूहिक कला है, इसमें प्रस्तुति प्रक्रिया अनेक चरणों में कार्य करती है। निर्देशक, अभिनेता, अभिनेत्री, पार्श्वकर्मी उल्लेखनीय भूमिका में होते हैं। निर्देशक इस सारी प्रक्रिया का सूत्रधार होता है। वह नाटक कृति का चुनाव करता है, उसका अर्थ निर्धारण करके नाटक का पाठ और मानसिक तैयारी करता है। इसके बाद पात्रों का चयन और उनकी भूमिका तय करके रिहर्सल और प्रस्तुति को फलीभूत करता है। लेकिन प्रस्तुति प्रक्रिया यही नहीं है, साथ में रंग सामग्री, रंग उपकरण, प्रेक्षागृह की व्यवस्था भी उसके द्वारा ही की जाती है। निदेशक और मंच प्रबंधक मिलकर एक प्रस्तुति को सफल बनाने का कार्य करते हैं, जिसमें सेट, रंग सामग्री, ब्रोशर, प्रचार प्रसार के द्वारा प्रस्तुत होने वाले नाटक की सफलता को प्रायोरिटी दी जाती है। भाई हमारे जो मंच प्रबंधक होते हैं और निर्देशक जो होते हैं, ये दोनों ही एकमात्र ऐसे हैं जो मिलकर यहाँ पे फैसला करते हैं कि कौन क्या, कब, कैसे, क्यों और किसके लिए करेगा और कहाँ पर क्या होगा। ठीक है, इतना समझ लो, बहुत बहुत आसान है। बस यहाँ पर ये बात ख़त्म हो गई। अब आती है मंच प्रबंधन क्या है। भारतीय रंग परंपरा में सूत्रधार की महत्वपूर्ण भूमिका रही है, जो कालांतर में निर्देशक का स्थान लेती है। जब आधुनिक काल में मंच और रंगमंच को लेकर कार्य विभाजन हुआ तो निर्देशक के कार्य और भूमिका भी सुनिश्चित कर दी गई। भारतीय नाट्य रंग परंपरा में सूत्रधार एक परिकल्पिक निर्देशक के साथ प्रबंधक की जिम्मेदारी भी निभाता है। एक नाटक की तैयारी योजनाबद्ध तरीके से होनी आवश्यक है। प्रबंधन का प्रभाव नाटक की सफलता और असफलता दोनों पर पड़ता है, इसलिए नाट्य प्रस्तुति की तैयारी में नाट्य प्रबंधन जरूरी है, जिससे नाटक सहज और सुलभ बन पाए। ठीक है, एग्जाम्पल मैं अगेन अपना ही आपको दूंगी। मैं अपना एग्जाम्पल इसलिए देती हूँ स्टूडेंट ताकि कहीं और के एग्जाम्पल में ज़्यादा ना डिफरेंस हो, ना कन्फ्यूजन हो और आप लोगों को समझने में भी आसानी हो जाए। ठीक है, अब एग्जाम्पल मैं अपना ये दूंगी कि कॉलेज टाइम पे हमें जो डिबेट्स दी जाती थी वो हमें कभी-कभी ना पहले भी दे दी जाती थी। ये नहीं ऑन the spot दी गई है भाई खड़े हो जाओ, एक एक अपना पार्टनर चूज़ करो, या फिर पार्टनर खुद अलॉट कर देती थी टीचर्स, और उसके बाद फिर हमें वो डायलॉग पूरे करने होते थे, मतलब वो जो नाटक हमें दिया जाता था वो करना होता था। ठीक है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता था हमें वो नाटक पहले से दे दिया जाता था जिसके लिए हम प्रिपेयर करते थे। अब उस नाटक को मंच पर दिखाना हमारा काम होता था, उसको अट्रैक्टिव बनाना, लोगों को अपने तरफ अट्रैक्ट करना। ठीक है, ये जो होती है जिम्मेदारी होती है हमारी खुद की, जो हमें दी, क्योंकि हमें कोई और तो हैंडल नहीं कर रहा था ना, हमारा कोई हेड नहीं था, हमारा कोई मंच प्रबंधक नहीं था, कोई निर्देशक नहीं था, हम अपने निर्देशक मंच प्रबंधक खुद ही थे। तो यहाँ पर ये वाली चीज़ है। मंच व्यवस्था से संबंधित सभी कार्य मंच व्यवस्थापक को देखरेख में होते हैं। इस बारे में रंगकर्मी गोविंद सिंह यादव लिखते हैं, मंच व्यवस्थापक रंगमंच पर घटित होने वाले कार्य और गतिविधियों की योजनाओं का संचालन करता है। जब एक नाट्य संगठन या नाट्य दल नई नाट्य प्रस्तुति के लिए योजना बनाते हैं तो तभी से मंच जो है हमारा व्यवस्थापक की आवश्यकता होती है। मंच व्यवस्थापक नाट्य प्रस्तुति को अनुशासित तरीके से एक रूप प्रदान भी करते हैं। वे एक प्रस्तुति के आरंभ से निर्देशक एवं प्रस्तुति व्यवस्थापक के साथ अपनी भागीदारी भी रखते हुए होने वाली प्रस्तुति में अपना योगदान देते हैं। ठीक है, कुल मिलाकर मंच प्रबंधन की भूमिका नाटक के तय होने वाले पहले से ही आरंभ हो जाती है कि भाई जो चीज़ होने वाली है, कोई सी चीज़ कहाँ रखी जाएगी, कौन कैसी वेशभूषा पहनेगा, क्या करेगा क्या नहीं करेगा, वो हमारे मंच प्रबंधक का काम होता है। अब आता है सेट। देखो, एक चीज़ मैंने प्रिपेयर करी है और उसको प्रिपेयर करने के बाद मेरा रोल जो है समझ लो एक बारबी का है। अब बारबी साड़ी पहन के तो जाएगी नहीं ना, ऑब्वियसली बात है, बारबी जो है गाउन पहन के जाएगी प्यारा सा, और बारबी दिखाने के लिए पीछे मैं ढोल ताशे तो बजवाऊंगी नहीं, ऑब्वियसली बात है। एक प्यारी सी जगह, एक प्यारे पेड़ पौधे लगे हुए हैं, चिड़ियाएँ बैठी हुई हैं, इस टाइप की चीज़ें दिखाऊंगी कि क्यों, क्योंकि वो हमारी इमेजिनेशन ही ऐसी है। अगर मैं बारबी कहलाऊँ और साड़ी पहन के चले जाऊँ ना तो मुझे कोई नहीं पसंद करेगा कि ये कौन सी बारबी है भाई, हिंदुस्तानी बारबी, ये साड़ी पहन के आ रही है। तो ये वाली चीज़। अब इसलिए इम्पोर्टेंट हमारा यहाँ पे इम्पोर्टेंस रखता है सेट, कि हमारा सेट कैसा है, हमारे हमारे एक्टिंग और हमारी चीज़ों के मुताबिक कैसा है। नाट्य प्रस्तुति में सेट की भूमिका उल्लेखनीय है क्योंकि प्रेक्षागृह में पर्दा उठते ही अथवा लाइट्स ऑन होते ही दर्शक का पहला ध्यान सेट पर ही जाता है। ठीक है, कि भाई सबको पता है इस नाटक का नाम क्या है, बारबी का कुछ नाटक रखा गया है और सबसे पहले सेट दिखता है, पेड़ पौधे हैं, चिड़ियाएं हैं, नीचे खरगोश बैठे हैं, ठीक है, ये एक बारबी खड़ी हुई है एक जंगल की साइड पे, ये वो वाली चीज़ दिखाई जा रही है, यहाँ पे बताई जा रही है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ ये भी बात ध्यान रखना ज़रूरी है कि इब्न से लेकर आज तक के सभी नाटकों के प्रदर्शन में ऐसे दृश्यबंध की तो भरमार है जो सोलह आने यथार्थवादी है। कमरा है तो दीवारें हैं, सीढ़ियाँ हैं, खिड़कियाँ हैं, दरवाजे हैं, खिड़की से बाहर दिखाई पड़ने वाली दृश्यावली भी है, आदि आदि। ठीक है, वही वाली चीज़ भाई फटाक से एकदम पता लग जाना चाहिए कि बारबी का रोल होने वाला है, तो पता लग जाना चाहिए। अब ऐसे सेट पे दिखा रहे होते हैं, घर का अगर सेट दिखाते हैं तो सोफ़ा रखा हुआ होता है, पीछे आगे खिड़कियाँ बनी हुई होती हैं, पिलर पिलर खड़े हुए होते हैं कि घर में पिलर भी होते हैं, ठीक है, वो वाली चीज़ है। सेट का निर्माण और उसकी परिकल्पना की अनेक संभावनाएं हैं तो कुछ सीमाएं भी हैं। जैसे अगर रंगमंच की ही बात की जाए तो उसकी लंबाई चौड़ाई सीधे सीधे सेट की लंबाई चौड़ाई पर असर डालती है, क्योंकि दृश्य सज्जा में थोड़ी कोताही की जा सकती है लेकिन सेट निर्माण में नहीं की जा सकती।
अगर मैं चाहूँ तो अपनी एक्टिंग में थोड़ी बहुत कमी कर दूँ, कोई स्क्रिप्ट काट दूँ, लेकिन सेट सेट पे सजावट वगैरह में बिल्कुल नहीं कर सकती मैं। सेट अथवा दृश्यबंध द्वार द्वारा नाटक के वातावरण से परिचित कराया जाता है, ठीक है। वही वाली बात आ गई कि मैं बारबी का अगर रोल कर रही हूँ तो मेरे पीछे के सेट से पता होना चाहिए कि मैं बारबी का रोल अदा कर रही हूँ, ठीक है, ये वाली चीज़ है। इसके अलावा इन्होंने बोला है कि नाट्य प्रस्तुति के वातावरण को सेट सजीवता देता है। इसे तैयार करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना है। इस पर सेपरेट क्वेश्चन आएगा स्टूडेंट, ध्यान से करना। नाट्य प्रस्तुति के स्थान के अनुकूल हो, नाट्य के मूल भाव को अभिव्यक्त करने में सक्षम हो, दर्शकों को समझ आने वाली हो, आकर्षक और विन्यास में सरल हो, मंच पर लगाने में कठिनाई ना हो, अभिनेता अभिनेत्रियों द्वारा मंच निरंतर प्रयोग में आ सके। मतलब ये कि अगर एक सीन खत्म हुआ तो उसमें ज़्यादा चेंजेस ना करने पड़े, जल्द से जल्द उस सेट को हम अगेन यूज़ कर लें, लागत कम हो, आसानी से और जल्दी से निर्मित हो सके, ठीक है। इसके अलावा बिना शोर शराबे के सरलता से बदला जा सके, भली प्रकार जुड़ा हुआ हो, मजबूत हो, मंच का वह भाग जो दर्शकों को नहीं दिखना वो सेट पर ओझल रखा जाए, दर्शकों की सीट से मंच तक की दृष्टि रेखा स्पष्ट होनी चाहिए, जिस सामग्री का प्रयोग मंच पर होना है उसके रखने की उचित व्यवस्था होनी चाहिए, मंच सामग्री, प्रकाश उपकरण और कलाकारों के चलने के लिए भी पर्याप्त जगह होनी चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है। इसके बाद आता है रंग सामग्री। नाट्य प्रस्तुति के लिए मंच पर अनेक प्रकार की रंग सामग्री की ज़रूरत होती है। ये रंग सामग्री नाटक को गति देती है। इन उपकरणों का मंच पर प्रयोग पात्रों द्वारा किया जाता है। मंच पर दृश्य सज्जा के लिए भी इन उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। सामान्य शब्दों में रंग सामग्री को रंग उपकरण अथवा स्टेज प्रॉपर्टी कहा जाता है। नाट्य प्रस्तुति से पहले निर्देशक और मंच प्रबंधक मिलकर उन प्रॉपर्टीज़ की एक सूची बनाते हैं जिन्हें वे नाटक में प्रयोग करवाना चाहते हैं। इनमें से कुछ स्क्रिप्ट में उल्लिखित होते हैं, कुछ निर्देशक अपने कौशल से प्रयोग करवाते हैं। ठीक है, बेसिकली जो हमारी रंग सामग्री है इसके अंदर यही चीज़ें रखी गई हैं कि अब मेरा जो है रोल बारबी का है और हेड मैं ही हूँ, ठीक है, मान लो मंच प्रबंधक मैं ही हूँ, निर्देशक मैं ही हूँ। अब मेरा जो रोल है बारबी का, मेरे साथ में मेरे प्रिंस का, उसके अलावा और भी बहुत सारे हैं लोग आसपास के, तो उन सब का रोल अदा करना उनका काम है, लेकिन वहाँ सब चीज़ों का ध्यान रखना मेरा काम है क्योंकि मैं निर्देशक हूँ। कौन सी चीज़ किस टाइम पर आनी है, कौन सी स्क्रिप्ट में कौन सी चीज़ निकल कर आएगी, कौन सी चीज़ को स्टेज से हटाया जाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो सब रंग सामग्री में रखा जाता है, ठीक है। तो इस तरह रंग सामग्री के अलग-अलग प्रकार दिए हैं, वो दिए हैं इन्होंने, जैसे प्रकाश व्यवस्था। सबसे पहली चीज़ प्रकाश व्यवस्था बहुत ध्यान रखनी चाहिए कि लाइटिंग कैसी हो, फेस पर भी पड़े, सब जगह पड़े, दर्शक बैठे हुए हैं तो उन्हें दिखना चाहिए कि कौन सी चीज़ कहाँ पर क्यों कब कैसे रखी गई है, ठीक है। उसके अलावा है फ्लड लाइट या पूरक प्रकाश। फ्लड लाइट या पूरक प्रकाश क्या होती है, एक ऐसी बहुत नॉर्मल तरीके की लाइट होती है जो किसी भी रिफ्लेक्टर के डिब्बे में लगाई जाती है और ये तीन साइड्स में उपलब्ध होती है। इसका यूज़ जो है ऊपर की तरफ से किया जाता है। स्ट्रिप लाइट या शीर्ष प्रकाश जो होती है, एक छः नौ बारह के बॉक्स में ढंग से व्यवस्थित छोटी फ्लड लाइट की पंक्ति होती है। इसके प्रत्येक बॉक्स में एक रिफ्लेक्टर और बेयोनेट कैंप होल्डर लगाया जाता है। अभिनेत्र, अभिनय क्षेत्रों का मिश्रण करने के लिए एवं फुट लाइट के रूप में इसका यूज़ करने के लिए। स्पॉटलाइट या बिंदु प्रकाश, एक स्पॉटलाइट होनी चाहिए कि सेंटर के रूप में हमें चीज़ें पता लगे, दिख सकें। विशेष प्रकार प्रभाव, प्रकाश प्रभाव वाली लाइट्स अलग अलग तरीके की होनी चाहिए कि कोई भी चीज़ को एकदम दिखाना है, जंगल हो रहा है, बारिश है, कोई भी चीज़ अगर दिखाई जा रही है सेट पे तो उसको इम्पोर्टेंस दी जाए, क्योंकि दर्शक अपने आप से तो देखेंगे नहीं ना जब तक एक चीज़ पे लाइट नहीं पड़ेगी कि एक अचानक दिखाया गया है, ये वो चीज़ है, ठीक है। फिर आता है हमारा रूप सज्जा। रूप सज्जा बहुत इंपॉर्टेंस यहाँ पर रखता है। फ्रेंच कलाकार एम सिग्नोरे बोलते हैं कि सर्वाधिक महत्व की बात किसी भूमिका को उचित मूल्य देने के लिए है। प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वह सत्य हो या काल्पनिक, उसके मुख पर आत्मा का प्रतिबिंब पड़े और उसकी मानसिक स्थिति व्यक्त हो। रूप सज्जा ऐसी होनी चाहिए कि आपका जो अभिनय है वो आपके चेहरे से और आपकी एक्टिंग से रूबरू होना चाहिए कि भाई मुझे बारबी का रोल मिला है तो मुझे बारबी ही बनना है, मुझे बारबी की मदर बन के नहीं दिखाना है, मुझे बारबी ही बनना है। तो वो मेरी एक्टिंग की यहाँ पर डिपेंड करता है। उसके बाद है वस्त्र सज्जा। अब बारबी का रोल मिला है तो ऑब्वियसली बात है गाउन पहनूंगी, वही वाली बात है, साड़ी थोड़ी पहनूंगी, साड़ी पहनूंगी तो लोग मजाक अलग उड़ाएंगे और शो छोड़ के अलग जाएंगे कि भाई बारबी का रोल कहकर यहाँ पर हमारी आंटी जी को दिखा दिया, ठीक है। तो इस वाली चीज़ की वस्त्र सज्जा बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रखती है, ठीक है। उस चीज़ को ध्यान से रखना, सब कुछ करना। ध्वनि एवं संगीत बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस जगह पे कौन सा डायलॉग है, क्या है, कब कहाँ पर कौन सा म्यूजिक डालना है, क्या करना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो नहीं होगा तो हमारी स्क्रिप्ट जो लिखी हुई है वो सीधी सीधी चलती जाएगी और उसमें बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं बनेगा, ठीक है स्टूडेंट। ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया आपका। अब आता है प्रचार प्रसार। किसी भी चीज़ के बारे में प्रचार प्रसार करना, उसके बारे में बढ़ा चढ़ा कर बताना या उसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। उसके प्रकार दिए गए हैं निर्माता या नियमित संगठन। निर्माता या नियमित संगठन जो होते हैं वो हमारे उस चीज़ को दिखाते हैं, ठीक है। जैसे संगठन के प्रमुख कर्मचारी सदस्य हैं, निर्देशक है, विन्यास करता है, व्यापार प्रबंधक है, ये सब जो हैं अपना अपना काम करते हैं। इसके अलावा प्रचार कार्य जो है, प्रचार कार्य को भी कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। भुगतान द्वारा प्रचार, कि पैसे देकर प्रचार प्रसार किया जाता है। अखबारों और पत्र पत्रिकाओं में देकर प्रचार प्रसार किया जाता है। प्रचार हेतु कर्तव्य करना कि कोई भी एक्ट दिखा दिया गया, कुछ भी कर दिया गया, पोस्टर्स वगैरह हैं, ठीक है, वो सब है। सोशल नेटवर्क में पोस्टर वगैरह आते हैं, फेसबुक पे ऐड आने लगते हैं, यूट्यूब देखोगे उस पर ऐड आते हैं, ठीक है, वो सब चीज़ें हैं। सोशल नेटवर्किंग साइट्स का यूज़ किया जाता है अपने आप के शो को प्रचार प्रसार के लिए दिखाने के लिए।
ब्रोशर निर्माण क्या है? नाट्य प्रस्तुति से पहले जब रिहर्सल आरंभ होती है उसके प्रचार प्रसार और ब्रोशर निर्माण पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। ब्रोशर से प्रस्तुत होने वाले नाटक और उससे जुड़े लोगों की संक्षिप्त जानकारी मिलती है। ये जानकारी दर्शक के लिए उपयोगी होती है क्योंकि नाट्य प्रस्तुति से पहले उस नाटक की पृष्ठभूमि का पूर्व ज्ञान हो जाता है। आपने देखा होगा फ़िल्म आने से पहले उनका ट्रेलर आता है, उसको ब्रोशर निर्माण बोला जाता है, ठीक है। ट्रेलर को एक तरीके से ब्रोशर निर्माण इसलिए यहाँ पर रखा गया क्योंकि हम मूवी तभी देखते हैं जब हम उसका टाइटल देखते हैं, हम उसका ट्रेलर देखते हैं और हमें पता लगता है कि हाँ इस मूवी के अंदर ये होने वाला है, इस मूवी में ये कैरेक्टर्स हैं, इस मूवी में ये लोग हैं, और हो भी सकता है उसमें से हमारा कोई फेवरेट फेवरेट एक्टर या एक्ट्रेसेस हो, ठीक है। तो हम उस वे में भी उस चीज़ को देखना पसंद करते हैं। अब इन्होंने बोला है कि सामान्यतः इसकी रूपरेखा निम्नलिखित है। नाटक का नाम जो उसमें सब चीज़ों में रखा जाता है, प्रदर्शन तिथि किस जगह पे होगी, समय, टाइम, नाटक की भाषा क्या होगी, नाटककार का नाम क्या होगा, डायरेक्टर कौन है, डायरेक्टर के अलावा प्रोड्यूसर कौन है, उसमें डांस करने वाले कौन है, ठीक है। आपने देखा होगा कुछ पर्टिकुलर हमारे सॉन्ग्स होते हैं ट्रेलर के साथ जो बढ़ते हैं, रिलीज़ होते हैं, ये वो सब है, ठीक है। वेशभूषा कैसी है, पात्रों के नाम क्या हैं, क्या चीज़ें हैं, ये सारी वो चीज़ें हैं जो यहाँ पर रखी गई हैं। ओके स्टूडेंट, सो निष्कर्ष आपको पता है, मैं आपकी क्लास हर क्लास में आपको बताती आई हूँ कि अपने आंसर की दो दो लाइनों को उठाकर आपको निष्कर्ष लिखना है और फिर आखिर में अपना पर्सपेक्टिव लिखना है जो क्वेश्चन में पूछा गया है वो। सो, आपका जो है यहाँ पर ये ख़त्म हो गया है स्टूडेंट, कॉन्ग्रेचुलेशन, ये सब्जेक्ट आपका ख़त्म हो गया। और अब की जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम क्या देखेंगे, उसमें हम अपने रंगमंच के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ देखेंगे और साथ में उसके आंसर्स भी देखेंगे। ओके स्टूडेंट, होप सो आप लोगों को कोई डाउट नहीं रहा हो इस क्लास के रिगार्डिंग भी, जैसे बाकी क्लास में कोई नहीं था। अगर आप लोगों को कोई डाउट या क्वेश्चन या सजेशंस है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं, ठीक है। So thanks for the watching and best of luck all.